ये वारानसी सिटी में थ्री फ्रेंड्स की स्टोरी है गुपाल, राघव और आर्ती गुपाल चेतन भगत से मिलता है चेतन भगत गुपाल के कॉलिज्च की इनेगुरेशन करने आए हैं और इनेगुरेशन के बाद गुपाल के घर ड्रिंक के लिए आते हैं गोपाल कुछ ड्रिंक्स के बाद बात्रूम में बेहोश हो जाता है, चेतन भगत गोपाल को हॉस्पिटल लेकर जाते हैं, हॉस्पिटल में गोपाल होश में आने के बाद चेतन भगत को अपनी स्टोरी बताता है, स्टोरी फ्लाश बैक में चलती है, स्टोरी शुरू होती है जब गोपाल, राघव और आर्ती तीनों की एज 10 येर्ज की है तीनों स्कूल में है गोपाल आर्ती के टिफिन बॉक्स से खाना चुराता है आर्ती पहले तो नराज हो जाती है पर बाद में गोपाल बताता है उसके मदर की डेथ हो चुकी है जिसके कारण उसको टेस्टी फूड कम ही मिलता है आर्ती गोपाल को टिफिन शेर करने की ओफर करती है और दोनों दोस्त बन जाती है आर्ती एक रिच फैमली से बिलॉंग करती है लेकिन गोपाल के घर की फैनेंशल हालत खराब है गोपाल के फादर एक किसान है और उनकी जमीन पर डिस्प्यूट चल रहा है गोपाल के मदर की डेथ तभी हो गई थी जब गोपाल फोर येर्स का था गोपाल के फादर को अस्तमा है टाइम के साथ साथ गोपाल को आर्ती से प्यार ड्वेलप हो जाता है गोपाल ने कई बार आरती से अपना लव एक्स्प्रेस किया पर आरती गोपाल को सिर्फ फ्रेंड ही मानती है तीनों दोस्त JEE और All Indian Engineering Entrance Examination की कोचिंग लेते हैं आरती एर हुस्टेस बनना चाती है गोपाल इंजीनियर बनना चाता है क्योंकि ये उसके फादर का ड्रीम है रागव JEE अच्छे रैंग से क्लियर कर लेता है मगर रागव का ड्रीम इंजीनियर नहीं बलकि जोर्निस्ट बनने का है गोपाल JEE नहीं क्लियर कर पाता और हिम्मत हार जाता है और सिर्फ अपने डैड का ड्रीम पूरा करने के लिए कोटा सिटी में कोचिंग लेने चले जाता है गोपाल की एपसंस में राघव और आर्थी क्लोज आ जाते हैं और दोनों का अफेर हो जाता है गोपाल को इसका पता चलता है और वो कोटा में बहुत अकेला फील करता है JEE एक्जाम देने के बाद गोपाल वारा नसी वापस आ जाता है और देखता है अब उसके फ्रेंड्स की लाइफ पुरी तरह चेंज हो चुकी है गोपाल के फादर ने अपनी सारी सेविंग्स गोपाल को JEE क्लियर कराने में लगा दी अब उनके पास कुछ नहीं बचा पर इस बार भी गोपाल JEE क्लियर नहीं कर पाता ये बात जब गोपाल के फादर को पता चलती है तो वो गोपाल को बहुत बुरा भला कहते हैं गोपाल अपने फादर से कहने लगता है कि उसने 5000 रुपिस की वेटर की जॉब ढून ली है पर तभी गोपाल को पता लगता है कि उसके फादर की डेथ हो चुकी है गोपाल अपने फादर की अंतिन संसकार का arrangement करता है गोपाल के अंकल भी अंतिन संसकार में आते है और वो गोपाल को disputed land को छोड़ने के लिए 3,00,00 रुपिस औफर करते है गोपाल को पता लगता है उसके फादर 2,00,00 के करजे में डूबे हुए है गोपाल तूट जाता है तभी गोपाल का एक फ्रेंड गोपाल को एरिया के MLA शुकला जी से मिलवाता है शुकला जी डिस्प्यूटेड लैंड पर कॉलेज बनाने में इंटरस्ट शोग करते हैं और जोर जबरदस्ती से शुकला जी गोपाल के रेलेटिव से डिस्प्यूटिड लैंड फथ्या लेते हैं और गॉर्मेंट ओफिशिल्स को रिश्वत देकर लैंड पर कॉलिज बनाने की एप्रूवल भी ले लेते हैं गोपाल आज इस इंजिनरिंग कॉलिज का मालिक है एक निउस्पेपर में रिपोर्टर की जॉब एकसेप्ट कर ली गोपाल के कॉलिज की इनगुरेशन के डे हर निउस्पेपर में बड़ी सी एड़टीजमेंट आई लेकिन रागव ने गोपाल का ही एक इंटरिव्यू पब्लिश किया और पब्लिश किया कैसे गोपाल ने शुकला जी के साथ मिलके घपले किये और कैसे ये कॉलिज खोला इसका नतीजा ये हुआ उन लोगों ने रागव को जॉब छोडने के लिए मजबूर कर दिया रागव ने जॉब छोडने के बाद अपना एडिटोरियल पेज रेवलिशन 2020 शुरू किया रागव अब बहुत बिजी हो गया गोपाल और आरती ने रोज मिलना शुरू कर दिया गोपाल ने आरती को फिर प्रपोस किया आरती ने जादा रिजिस्ट नहीं किया गोपाल ने एक रूम बुक किया उस होटल में जहां आरती जॉब करती थी दोनों एकठे ही रूम में रहे आरती को गिल्ट फील हुआ क्योंकि आरती रागव के साथ रिलेशन्शिप में होते हुए गोपाल के साथ इंटीमेट हुई अब गोपाल अपने बंगलो में शिफ्ट हो जाता है गोपाल आरती को भी वहाँ इन्वाइट करता है और रागव से बात करने को कहता है रागव एक बिग स्टोरी कवर करता है जिसमें MLA को रिजाइन और फ्रॉड करने के लिए जेल जाने के लिए प्रेशराइज करता है रागव की प्रेस पर MLA के गुंडे अटैक करते हैं और प्रेस को तोड़ देते हैं आरती के फादर से लोग रिक्वेस्ट करते हैं कि वो इलेक्शन में खड़े हो पर फादर बिमार थे तो लोग आरती से उमीद रखते हैं कि आरती इलेक्शन लड़े आरती गुपाल को हिंट देती है वो उसके हस्बेंड बने और MLA भी इसी बीच रागव हाथ से लिखकर हैंड आउट्स को फोटो कॉपी कराकर लोगों में बांटता है और MLA के करप्शन के बारे में अवेर कराता है गुपाल गुस्से में आकर रागव के घर जाता है ये बताने के लिए कि रागव कितना बड़ा लूजर है उसकी जॉब और उसकी गिल्फरेंड लोगों ही उससे चीन ली गई है गुपाल रागव के घर पहूंचकर रागव के घर पर एक किसान से मिलता है किसान का सन गंदा डrinking water पीने से मर रहा है और इस गंदे drinking water की वज़ा एक minister का scam है और ये फार्मर रागव से उसको रिपोर्ट करने की रिक्वेस्ट करता है गोपाल खुद को उस मरते छोटे लड़के में देखता है गोपाल को अपना बच्पन याद आ जाता है गोपाल के फादर भी एक किसान थे गोपाल को लगता है अब ताइम आ गया है जब वो अपनी लाइफ के ड्यूस पे करेगा अब गोपाल के अंदर का अच्छा इंसान जाग चुका है गोपाल रागव के न्यूस पेपर में कॉल करके रागव को दुबारा जॉब पर रखने को कहता है गुपाल एक ऐसा सीन प्लैन करता है जिससे आरती गुपाल को दो प्रोफेशनल लड़कियों के साथ देखे और अपनी लाइफ से बाहर निकाल फेंके गुपाल रागव के पास जाता है रागव से आरती के क्लोज आने के लिए कहता है और कहता है अगर रागव आर्ती से शादी कर लेगा तो रागव MLA बन जाएगा इसके वन मंत बाद गोपाल को रागव और आर्ती के अंगेजमेंट का कार्ड मिलता है और बाद में वेडिंग कार्ड भी मिलता है अब गोपाल अपने काम में बिजी हो जाता है ये सब गोपाल चेतन भगत को बताता है और फिर पूछता है क्या गोपाल एक अच्छा इंसान है? ये स्टोरी हमें तीन चीजें सिखाती है पहली, कई बार हमारे पेरेंट्स हमें अपने केरियर चूज करने के लिए पुश करते हैं जिसके लिए हम नहीं बनें, ये हमारी सेल्फ एस्टीम को लो करता है सेकिंड, चाहे जिन्दगी हमें कितना ही सताए, हम सभी में एक इनोसेंस छुपी होती है थर्ड, हमारे सब कॉंशियस माइन में हमें पता होता है, हम कुछ गलत कर रहे हैं झाल, हमारे सब करता है